सत्तर से अस्ती के दशक में लोगों के दिलों में राज करने बाली परवीन बॉबी की आज बर्ट एनिवर्सरी है परवीन अपने समय की खुबसूरत और बोल्ट आक्टरस थी बड़े परदे पर उन्हें देखने के लिए थेटर्स में लाइन लग जाती थी परवीन कई दिलों में राज करती थी लेकिन उनके दिल में एक इंसान ने घर कर लिया था वो शक्स और कोई नहीं महेश भट थे परवीन और महेश की लव स्टोरी के बारे में कई लोग जानते होंगे लेकिन कैसे इस स्टोरी का अंत हुआ ये शायद ही जादा लोगों को पता होगा तो आज परवीन की पर्थ एनिवर्सरी पर बताते हैं इस अधूरी लव स्टोरी के बारे में जी हाँ परवीन जब अपने करियर की उचे मुकाम पर थी तब उन्हें महेश भट से प्यार हो गया था दोनों की लव स्टोरी की शिर्वाद 1977 में हुई महेश उस समय शादी शुदा थे लेकिन फिर भी वह परवीन बॉबी के साथ उस समय लिव इन रिलेशन्शिप में थे परवीन उस वक्त फिल्म अमर अकबर एंथनी की शूटिंग कर रही थी सब कुछ सही चल रहा था वह अपना स्टाडम एंचोई कर रही थी और घर पर वह महेश भट के साथ एक आम लड़की की तरह थी जो उनसे बहुत प्यार करती थी लेकिन परवीन की जिंदगी की ये जादा समय के लिए नहीं थे रिपोर्ट्स के मताबिक 1969 की एक शाम महेश भट जब घर आए तो उन्होंने परवीन को एक फिल्म के कॉस्ट्यूम में देखा जो घर के कोने में बैठी थी और उनके हाथों में चाकू था कह रही थी कि कुछ मत बोलो वो लोग मुझे मार देंगे ये पहली बार था जब महेश ने परवीन की ऐसी हालत देखी थी इसके बाद परवीन को ऐसे अटैक आने लगे थे ऐसा कहा जाता है कि परवीन पारणाइड स्किट फ्रानिया नाम की बिमारी से जूज रही थी पर परवीन की हालत खराब होती जा रही थी बार बार कहती थी कि कोई उन्हें मारना चाहता है रिपोर्ट के मताबिक परवीन बॉबी के साथ जो कुछ भी हो रहा था वो बिलकुल अलग था जिहां रिपोर्ट के मताबिक जब महेश भट को कोई आप्शन नहीं मिला तो परव परवीन बॉबी की हालत में सिधार आएगा लेकिन ऐसान नहीं हुआ तो उसी साल महेश परवीन को छोड़ कर अपनी पहली पत्नी के पास चले गए परवीन के जो बैंगलरू में फिलोसफर थे उन्होंने महेश को एक्ट्रिस से दूर रहने को कहा उनका कहना था कि महेश का के पास रहने से एक्ट्रस की हालत और खराब हो रही है इस दौरान फिर महेश अपनी फिल्म अर्थ की स्टोरी लिखने लगे ऐसा कहा जाता है कि यह फिल्म उनकी अपनी लाइफ से इंस्पार्ड है जहां इसकी कहानी बिलकुल अलग है इसके बाद परवीन भी अपना ची फिल्वासिफर में से किसी एक को चुना होगा क्यूंकि फिल्लासोफर ने परवीन की हालत देख कर उन्हें अक्टिंग की दुनिया में जाने से मना किया था और इस वजह से परवीन उन्हें पसंद नहीं करती थी महेश ने फिर परवीन की इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और वहां से देर रात चले गए परवीन भी बिना कुछ सोचे उसी हालत में उनके पीछे भागी लेकिन महेश ना उस वक्त पीछे देखे नहीं वो वापस आए और ऐसे इस कहानी का अंत हो गया 2005 में महेश को कई मेसेज आने के बाद पता चला कि परवीन का निधन हो गया है जब महेश भट को पता चला कि उनके परिवार से कोई वादी को क्लेम करने नहीं आया है तब उनका अंतिम संसकार वो करने आए महेश का कहना है कि उनकी सक्सस के पीछे आज भी परवी इनका ही हाथ है जी हाँ तो आप कुछ पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए जुड़े रहे हमारे साथ नेक्स नाइन न्यूस से सुर्भी के रपोर्ट